हेलो स्टुडेंट आज का आमारा सब्जेक्ट है कनवाजिशन सो स्टुडेंट हमने चैप्टर नमबर 13 साम गूल्डन वर्ड्स ये चैप्टर हमने अच्छे से समझ लिया था ओके सो आज हम उसकी एक्सरसाइज करने वाले टेक आउट पेज नमबर 41 क्रेशन नमबर A imagine it is your partner's birthday today you make card and wish him or her write and say the following sentences with your partner and use some golden words in the conversation सो बच्चों हमें क्या करना है यहाँ पर conversation दिया है उसे हमें complete करना है यहाँ पर कहा है आप अपने फ्रेंड के लिए बड़े कार्ड बना रहे हो है और उसको आप कैसे विश्च करोगी सो पहले तो यह देख लिना है कि आपका मतलब फ्रेंड हो जैसे कि बॉइफ्रेंड हो तो फिर उसी साब से हमें him यूज करना है और अगर गर्ल हो न तो हमें her use करना है तो हम स्टार्ट करते हैं देखो यहाँ पर क्या है यूज सेज हैपी उसका बड़े हैं तो हम क्या बोलेंगे हैपी बड़े यहाँ पर आपको लिखना है यहाँ पर आप लिख दोगे जैसे कि आयूशी तो मैं कहूँगी हैपी बड़े आयूशी देन देस हमने उनके लिए कार्ट बनाया है ना उनके फ्रेंड के लिए तो हम क्या बोलेंगे देस कार्ड फॉर यू यहाँ पर आपको लिखना है देन हमने उससे कार्ड दिया ना तो वो कुछ कहेंगे न हमको तो पाटनर सेज थैंक यू सो मच फॉर दिस कार्ड ओकी मैं सिर्फ यहाँ पर बोल्ड यूँ आपको लिखना है खुद से देन फिर आप क्या कहोगे यू आर माइ बेस्ट फ्रेंड ओकी आपको जो कहना है न अपने फ्रेंड को वो आप यहाँ पर लिख सकते हो इसलिए यहाँ पर हमें यहाँ आपके फ्रेंड का इरेजर खो दिया है और आपको उसको बताना है इसलिए यहाँ पर हमें यह कर्वाजेशन दिया है वो हमें यहाँ पर कम्प्लीट करना है फ्रेंड सेज कैन यू गीव मी बेक माइ इरेजर ओकी आपका फ्रेंड आपके पास इरेजर माग रहा है कि मुझे वापस कर दो मेरा इरेजर ओकी आप क्या कहोगे आपने तो वो खो दिया है ना तो आप क्या कहोगे I'm sorry I lost it ओकी देन फ्रेंड क्या कहेगा फिर फ्रेंड सेज इस आल राइट वो कह रहा है कोई बात नहीं इस तरह आपको करना है Then C You forget your English conversation book at home Use golden words and ask your partner to let you use his or her book Write or speak aloud in the class So आपने आपकी जो English conversation की book है ना वो घर पर ही आप भूल गया है ओके और आपको आपके partner मतलब जो होगा ना आपका friend उसको आपकी मतलब उनकी book use करने के लिए मांगनी हो तो फिर आप किस तरह कहोगे वो यहाँ पर हमें English conversation complete करना है Okay You say is आप उसे कहोगे ना You say is I forgot my English conversation book at home Okay May I Please use your book Okay Then partner क्या कहेगा Yes Sure Okay फिर आप उसे thank you कहोगे Okay आप क्या कहोगे Thank you so much Okay इस तरह आपको यह conversation complete करना है Okay यह आपका अच्छा home work है सब्साब्छाबत आपका और शे एह ने, है सक्बापे